नमस्कार, मैं हूँ जितेंद्र गौतम और आप देख रहे हैं JANHITTIMES। उत्तराखंड में 2013 की आपदा आपने देखी होगी, लेकिन ये घटनाएँ घटती क्यों हैं, इसमें प्रकृति का कितना योगदान होता है और साथ ही मानवों का कितना योगदान है इसमें, इस चीज़ की चर्चा के लिए हमारे साथ डॉक्टर BDJoshi जी हैं, जो कि हिमालय पर पिछले 40 सालों से लगातार अध्ययन कर रहे हैं। प्रोफेसर, आपसे ये जानना चाहेंगे कि इसमें जिस तरह की लगातार ये घटनाएँ होती आई हैं, आपदा लगातार होती आई हैं, इसमें इंसानों का कितना रोल अब हो चुका है और कितना अप्राकृतिक है?
ये आपने बहुत अच्छी बात पूछी है। देखिए, एक बात पहले हम मूल रूप से मा, आ, मा, बता करके चलते हैं कि दुनिया में जो हिमालय के पर्वत हैं वो सबसे युवा पर्वत माने जाते हैं। यानी इन पर्वतों को बने हुए माना जाता है कि लगभग पच्चीस हजार लाख वर्ष सिर्फ हुए हैं, जबकि दुनिया की उम्र तो लगभग चार अरब वर्ष है हमारी पृथ्वी की आयु। तो इतनी कम आयु में ये सबसे युवा पर्वत श्रृंखला मानी जाती है दुनिया की, और दुनिया की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला भी मानी जाती है। और विश्व की ये एक ऐसी एकमात्र पर्वत श्रृंखला है जो भूमध्य रेखा से जिसकी दूरी इतनी अच्छी जगह पे है कि इसके दोनों ओर हर प्रकार की वनस्पतिक संपदाएं, भू संपदाएं और पृथ्वी की प्राकृतिक ऊर्जा शक्ति भी मौजूद है। कहीं भी पृथ्वी की जो हलचल होती है, जिनकी वजह से प्राकृतिक भू आपदाएं आती हैं, प्राकृतिक आपदाएं आती हैं, उनका एक मुख्य कारण होता है पृथ्वी के गर्भ में चलने वाली हलचल। यानी कि पृथ्वी में लगभग 20 किलोमीटर नीचे की सतह पर जो लावा बहता रहता है, वो आज भी वो द्रव के रूप में अनेक पदार्थ बह रहे हैं द्रव के रूप में, और उनका टेम्परेचर हजारों डिग्री सेंटीग्रेड होता है। कहीं-कहीं पर ज़मीन की परत कमज़ोर होती है तो वहाँ पर जब वो ला, लावा चलता है तो वो कमज़ोर जहाँ भूमि की परत होती है उस जगह को हिलाता है। उसके हिलने से छोटे-मोटे भूकंप आते रहते हैं। ये एक प्राकृतिक घटना है। दूसरी प्राकृतिक घटनाएं होती हैं बिजली के चमकने से या समुद्रों में बहुत भयंकर तूफान, जिन्हें आजकल सुनामी के नाम से जाना जाता है। विगत पाँच दस साल में भी हिंदुस्तान के दोनों तटों पर अनेक नामों के, डॉली नाम के, पराग नाम के, अनेक नामों के सुनामी और जली तूफान आए हैं। वो समुद्र के वेग के और हवा के वेग के मिलने के कारण उत्पन्न होते हैं, लेकिन वो पूरी की पूरी जलवायु को प्रभावित करते हैं। जैसे चाहे बंगाल की खाड़ी में सुनामी आए हो, आया हो या महाराष्ट्र के बम्बई के तट पे आया हो, तो उन दिनों दो तीन दिन के लिए पूरे हिंदुस्तान में बारिश होने लग जाती है। तो वो जब ये घटनाएं इस प्रकार की होती हैं, जो वानस्पतिक संपदा है, भूक्षरण है, वो अपने आप में विचलित हो जाती हैं और उनके विचलित होने से हवा का वेग है, बादल बनना है, सूर्य का प्रकाश है, इन सब पे प्रभाव पड़ता है। मापा में बर्फ़ गिरेगी तो गर्मियों में जब वो बर्फ़ पिघलेगी तो अपने साथ वो उस जगह के पर्वतीय स्थानों का बहुत सा ज़मीन का मलबा भी साथ लेकर के आएगी। जैसा कि अभी 2020 के फरवरी में 6 फरवरी के दिन हुआ था, ऋषिगंगा के क्षेत्र में जब ग्लेशियर पिघले तो वहाँ से मलबा ऊपर से उसको वो तोड़ कर आगे निकल गया। अब इसमें ये तो प्राकृतिक घटना थी, इसमें मानवीय योगदान क्या है मैं उस पर थोड़ा सा प्रकाश डालूँगा। इसी बीच में क्या हुआ है कि जैसा कि हम सब जानते हैं, पिछले लगभग 50 से 100 वर्षों के बीच में हिंदुस्तान में प्राकृतिक स्रोतों का, वन संपदा का हिमालय क्षेत्र में बहुत ज़्यादा दोहन हो रहा है, जंगल कट रहे हैं और भूमि का कटाव हो रहा है। जैसे एक प्रोग्राम बड़ी चर्चा में है कि चारधाम यात्रा का प्रोग्राम हमारा भारत सरकार का बड़ा महत्वाकांक्षी प्रोग्राम है, बहुत अच्छी योजना है। उसके बनने से हमारे जो तीर्थयात्री हैं, जैसे 2013 में जो केदारनाथ की घटना हुई थी, जिसमें बहुत ज़्यादा आवागमन की सुविधाओं की कमी के कारण हजारों लोग मर गए थे। अब जब हमारी ये चार धाम जो यात्रा का मार्ग का सड़क का प्रोग्राम बन जाएगा तो इस प्रकार की हम समझते हैं घटना नहीं हो पाएगी। लेकिन इसको रोकने के लिए क्या हो रहा है, सात आठ सौ किलोमीटर की टेढ़ी मेढ़ी पर्वतीय मार्ग बनाने पड़ रहे हैं, पर्वतों को काटना पड़ रहा है, डायनामाइट का प्रयोग करना पड़ रहा है, जिससे पर्वत हिल रहे हैं और जगह जगह पर पर्वत इतने ढीले हो गए हैं कि थोड़ा सा भी बारिश होगी, ज़्यादा हिमपात हो जाएगा, बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ जाएगी तो पहाड़ या तो तड़केंगे या टूटेंगे या उनका क्षरण होगा या वो ग्लेशियर के साथ आएंगे। तो मानवों का योगदान आज के युग में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, जिसकी वजह से प्राकृतिक घटनाओं की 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 संख्या भी बढ़ गई है और उनका नाश विनाश करने की क्षमता भी बढ़ गई है। तो हमें बहुत ज़्यादा सोच विचार करके धीरे धीरे इन इस प्रकृति को करना होगा, तभी हम चीज़ को रोक पाएंगे, अन्यथा ये प्राकृतिक घटनाएं बढ़ती चली जाएंगी, क्योंकि हमारी ज़रूरतें भी बढ़ती चली जा रही हैं।
अच्छा, एक आखिरी सवाल ये है कि जिस तरह से हमने देखा है कि पहले हिमालयों में लकड़ी के घर हुआ करते थे, लेकिन अब गांव-गांव में कंक्रीट के घर बन रहे हैं, तो उससे कहीं ना कहीं क्लाइमेट भी चेंज हो रहा होगा और लकड़ी के घर ना बनने से और कंक्रीट के घर बनाने से पहाड़ों को क्या नुकसान हो रहा है?
ये बहुत एक विषम प्रश्न है। देखिए, लकड़ी के घर आज से लगभग सौ साल से बनने पहाड़ों में बंद हो गए। सौ साल पूर्व तक मैं पर्वतीय क्षेत्र का ही रहने वाला हूँ, पिथौरागढ़ का रहने वाला हूँ। हमारे पूर्वजों के जो घर दादा के ज़माने के थे, उसमें लकड़ी का ही प्रचुर मात्रा में यूज होता था।
और वो घर छोटे-छोटे होते थे और वो ऐसे स्थान पर बनते थे जहाँ पर भूमि का कटाव नहीं होता है। और चूँकि भूमि का कटाव जो हमारा विकास है उसके लिए भी नहीं हो रहा था, तो वो मकान बड़े सुरक्षित माने जाते थे। दूसरा ये था कि ज़्यादातर मकानों के आसपास सघन वन होते थे, आँगन में भी पेड़ होते थे, वो भूमि के कटाव को रोकते थे। अब जैसे जैसे आदमियों की हमारी जनसंख्या बढ़ती चली गई, हमें ज़्यादा ज़मीन की ज़रूरत पड़ती चली गई, तो हमने वनों को काटा, जंगलों को काटा, तो भूमि का क्षरण भी हुआ और बारिश जो थी सीधे जो धरती पे टकराने लगी और वो नुकसान होने लगा। अब लकड़ी के मकान बनने क्यों कम हुए, उसका एक कारण तो ये है, वन धीरे धीरे कम होते चले गए। पहले आज से 200 और 300 साल पहले जंगलों पर आदमियों का, गाँव वासियों का अधिकार होता था। अंग्रेजों के आने के बाद से एक व्यवस्था के अंतर्गत प्रत्येक देश में, भारत में ही नहीं, अब जंगलों पर सरकार का नियंत्रण पूरी तरह से होता है। जंगलों के जो संसाधन हैं वो राष्ट्रीय संपत्ति होते हैं, इसलिए उनका मनमाने ढंग से प्रयोग नहीं कर सकते और इतनी ज़्यादा हमें मकान बनाने के लिए लकड़ी उपलब्ध भी नहीं हो सकती। तो इसलिए उसको धीरे धीरे मिट्टी से बने ईंटों का और अब सीमेंट से बने ईंटों का बढ़ने लगा है। लेकिन इसका प्राकृतिक जो पर्यावरण है उस पर बहुत विषम प्रभाव पड़ता है। मिट्टी जो होती है धीरे धीरे गर्म होती है, लकड़ी बहुत गर्म नहीं होती, वो ऊष्मा के कुचालक होते हैं, वो गर्मी को फैलाते नहीं और गर्मी को ज़्यादा देर तक अपने अंदर रोकते नहीं, लेकिन ठंड को रोकते हैं, गर्मी को वो रोकते हैं। इस तरह से वो वातानुकूलित एक प्रभाव देते हैं। ईंटें और सीमेंट के मकान जल्दी तपते हैं, बड़े देर तक गर्म रहते हैं, ऊष्मा को ज़्यादा सोखते हैं, पर्यावरण को ज़्यादा गर्म करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ाते हैं। और इसलिए जो पूरा का पूरा हमारा जो ऋतु चक्र होता है, जलवायु चक्र होता है, वो एक विषम रूप से, नेगेटिव रूप से प्रभावित होता है और वो हमारे प्रतिकूल चला जाता है।
तो बिल्कुल देखिए, जिस तरह से कंक्रीट के जो घर हैं वो कितना नुकसानदायक हैं, आ, उस पर लोगों को सोचने की ज़रूरत है और कोशिश करने की ज़रूरत है कि जो मकान हैं उनको वहीं तक रखा जाए। जितना ज़्यादा आप उनको अपनी तरफ से बनाने की कोशिश करेंगे उतना ही आपके पहाड़ों को भी नुकसान होगा। हरिद्वार से जितेंद्र गौतम, JANHITTIMES.